शुरुआत करते हैं प्रथम चरण में आगरा की नौ विधानसभा सीटों से। यहां पर राष्ट्रीय सट्टा बाजार ने SP और आरएलडी के गठबंधन को तीन सीटें दी है। राष्ट्रीय सट्टा बाजार के अनुसार सपा गठजोड़ को तीन सीटों पर कामयाबी हासिल हो सकती है। वहीं आगरा की किसी भी विधानसभा सीट पर बसपा अपना खाता नहीं खोल पाएगी और आगरा में Congress का भी पूरी तरह से सुपड़ा साफ हो चुका है। भारतीय जनता पार्टी को राष्ट्रीय फलोदी सट्टा बाजार की लेटेस्ट सर्वे में छह सीटें सौंप दी गई है, छह सीटों पर मजबूत है। मेरठ की सात विधानसभा सीटों की चर्चा करें तो सपा के गठजोड़ को मेरठ में दो विधानसभा सीटों पर जीत हासिल हो सकती है। बसपा और Congress मेरठ में अपना खाता खोलने में कामयाब नहीं हो पाएगी, Congress का सुपड़ा साफ हो चुका है। भारतीय जनता पार्टी को राष्ट्रीय फलोदी सट्टा बाजार की अपडेटेड सर्वे में पांच सीटें हैं वो सौंप दी गई है। CM Yogi पांच सीटों पर मजबूत बताए जा रहे हैं। अलीगढ़ की सात विधानसभा सीटों की चर्चा करें जिसमें प्रथम चरण में चुनाव हुआ था, यहां अलीगढ़ की तीन सीटें हैं वो सपा के गठजोड़ को राष्ट्रीय फलोदी सट्टा बाजार की सर्वे सौंप चुकी है, जबकि अलीगढ़ में बसपा और Congress अपना खाता नहीं खोल पाएगी। भारतीय जनता पार्टी को अलीगढ़ में चार विधानसभा सीटों पर जीत मिलने का अनुमान लगाया गया है। हापुड़ जिले की तीन विधानसभा सीटों की चर्चा करें तो यहां पर SP और आरएलडी के गठजोड़ को एक सीट पर कामयाबी हासिल हो सकती है। वहीं बसपा और Congress हापुड़ की किसी भी विधानसभा सीट पर खाता नहीं खोल पाएगी। भारतीय जनता पार्टी को हापुड़ की दो सीटें राष्ट्रीय फलोदी सट्टा बाजार की अपडेटेड सर्वे में दे दी गई है। CM Yogi दो विधानसभा सीटों पर मजबूत यहां पर बताए जा रहे हैं। बुलंदशहर जिले की सात विधानसभा सीटों की चर्चा करें जिसमें प्रथम चरण में ही चुनाव हुआ था, तो यहां पर SP और आरएलडी के गठजोड़ को तीन सीटें राष्ट्रीय फलोदी सट्टा बाजार ने दे दी है। बसपा और Congress का यहां पर पूरी तरह से सुपड़ा साफ हो चुका है, जीरो सीटें हैं वो सट्टा बाजार की सर्वे में दी गई है। भारतीय जनता पार्टी यहां चार सीटों पर जीत दर्ज कर सकती है, इस तरह का अनुमान सट्टा बाजार में लगाया गया है। मुजफ्फरनगर जिले की छह विधानसभा सीटों की तरफ बढ़े तो यहां पर SP और आरएलडी के गठजोड़ को तीन सीटें हैं वो सट्टा बाजार दे चुका है। बसपा यहां पर अपना खाता खोलने में कामयाब नहीं हो पाएगी और वहीं Congress का भी पूरी तरह से सुपड़ा साफ होता हुआ सट्टा बाजार ने दिखा दिया है। वहीं भारतीय जनता पार्टी यहां पर तीन सीटों पर जीत दर्ज कर सकती है, इस तरह का अनुमान सट्टा बाजार की सर्वे में लगाया गया है। इसके अलावा गाजियाबाद जिले की पांच विधानसभा सीटों की चर्चा करें तो यहां पर SP और आरएलडी के गठजोड़ को एक सीट पर कामयाबी हासिल हो सकती है। वहीं बसपा और Congress का यहां पर पूरी तरह से सुपड़ा साफ हो चुका है, जीरो सीट बसपा और Congress को सट्टा बाजार ने दी है। वहीं भारतीय जनता पार्टी चार विधानसभा सीटों पर जीत दर्ज कर सकती है राष्ट्रीय सट्टा बाजार की सर्वे के अनुसार। इसके अलावा मथुरा जिले की पांच विधानसभा सीटों की तरफ बढ़े तो यहां पर सपा के गठजोड़ को एक सीट राष्ट्रीय सट्टा बाजार दे चुका है।
जबकि बसपा यहां पर जीरो सीट काबिज करेगी, यानी कि बसपा यहां पर अपना खाता खोलने में कामयाब नहीं होगी। और Congress का भी पूरी तरह से सुपड़ा साफ हो चुका है, Congress भी जीरो बटा सन्नाटा यहां पर रह सकती है राष्ट्रीय सट्टा बाजार की सर्वे अनुसार। तो वहीं भारतीय जनता पार्टी को चार सीटों पर जीत मिल सकती है, इस तरह का अनुमान सट्टा बाजार की सर्वे में लगाया गया है। इसके अलावा शामली जिले की तीन विधानसभा सीटों की तरफ बढ़े तो यहां पर सपा के गठजोड़ को जीरो सीट, यहां पर अखिलेश का पूरी तरह से सुपड़ा साफ हो चुका है। बसपा और Congress का भी पूरी तरह से सुपड़ा साफ हो गया है, जीरो सीट दी गई है। तो वहीं इसकी तीनों की तीनों सीटें हैं वो भारतीय जनता पार्टी के खाते में राष्ट्रीय फलोदी सट्टा बाजार डाल चुका है। प्रथम चरण में यहां पर चुनाव हुआ था। इसके अलावा गौतम बुद्ध नगर जिले की तीन विधानसभा सीटों की तरफ बढ़े तो यहां पर सपा के गठजोड़ को एक सीट मिलने का अनुमान सट्टा बाजार ने लगाया है। बसपा और Congress का सुपड़ा साफ हो चुका है, जीरो सीट। तो वहीं भारतीय जनता पार्टी दो सीटों पर जीत दर्ज कर सकती है गौतम बुद्ध नगर की, इस तरह का अनुमान राष्ट्रीय फलोदी सट्टा बाजार की अपडेटेड सर्वे में लगाया गया है। समय समय पर यह अपडेटेड सर्वे है वो आती रहती है। इसमें दो सीटें BJP को मिली है। बागपत जिले की तीन विधानसभा सीटों की तरफ बढ़े तो यहां पर सपा के गठजोड़ को यानी कि SP और आरएलडी को दो सीटों पर कामयाबी मिल सकती है। तो वहीं बसपा और Congress यहां पर खाता खोलने में कामयाब नहीं हो पाएगी। जीरो सीटें हैं वो बसपा और Congress को सट्टा बाजार ने दे दी है। भारतीय जनता पार्टी यहां पर एक सीट पर कब्जा कर सकती है। बागपत की एक विधानसभा सीट BJP के खाते में डाल दी है। ओवरऑल बात करें तो सपा के गठजोड़ को 20 सीटें मिलने का अनुमान राष्ट्रीय फलोदी सट्टा बाजार की सर्वे में लगाया गया है। 20 सीटें प्रथम चरण में सपा के गठबंधन को मिलेगी, बसपा जीरो सीट पर सिमटेगी। पहले भी Akhilesh yadav कह चुके हैं कि mayawati चुनावी मैदान में हारने के लिए उतरी है, यानी कि BJP की बी टीम है, इस तरह का आरोप लगा चुके हैं। बसपा जीरो है। Congress का भी पूरी तरह से प्रथम चरण में सुपड़ा साफ हो चुका है। Congress जीरो बटा सन्नाटा रहने वाली है। Congress को राष्ट्रीय फलोदी सट्टा बाजार की अपडेटेड सर्वे में जीरो सीट दी गई है। राहुल गांधी, Priyanka Gandhi वाड्रा पूरी तरह से सफाया होता हुआ प्रथम चरण में दिखाई दे रहा है। वहीं भारतीय जनता पार्टी अड़तीस सीटों पर कब्जा कर सकती है। राष्ट्रीय फलोदी सट्टा बाजार की सर्वे के अनुसार प्रथम चरण में भारतीय जनता पार्टी अड़तीस सीटों पर कब्जा करेगी। अड़तीस सीटें हैं वो भारतीय जनता पार्टी के खाते में राष्ट्रीय फलोदी सट्टा बाजार डाल चुका है।